Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. और चल रही है series KVS PGT MATH SOLUTION की 2018 पेपर का सोल्यूशन यहाँ पर कराया जा रहा है और मैं lokesh sir हूँ और 80 क्वेश्चंस में आज हम कंटिन्यू करेंगे लेक्चर नंबर 2। इसके पहले हम लेक्चर नंबर 1 कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे, उसके आगे के क्वेश्चंस अब हम यहाँ पर आपको करके बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कहना है अगला, इंग्लिश में लिखा है let f is such that it is defined from close interval 1 to infinity to two to infinity. मतलब आपके पास एक फंक्शन है जो कि 1 इन्फिनिटी से लेकर 2 इन्फिनिटी में डिफाइन है। मतलब यदि मैं इसकी डोमेन की बात करूं, okay, so f function is defined from 1 close है यहाँ पे, 1 इन्फिनिटी से लेकर के इसका जो आपका कोडोमेन है that is equals to 2 infinity तक में ये डिफाइन है। Okay, and be differentiable function such that f one equal to two. कह रहा है कि एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है और एफ वन पर वैल्यू कितनी है, 2 दी गई है। और साथ ही साथ कहा गया है 6 टाइम ऑफ 1 से लेकर के एफ, 1 से लेके x f t d t is equal to three x f x minus x cube minus five for every x is greater than और इक्वल टू 1। तो कह रहा है कि एफ टू का मान क्या होगा। ठीक है, मतलब 1 से बड़े या बराबर के लिए आपको ये दिया गया है, हम्म, <clears throat> इसकी वैल्यू ये दी गई है। तो चलिए आपको कह रहा है कि एफ टू का मान क्या होगा। आइए देखिए, बहुत ही ए, मतलब कहना चाहिए कि ये क्वेश्चन जो है <coughs> प्रैक्टिस लगेगी एंड I would say कि ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है। इसको कहने में मुझे यहाँ पे कोई भी वो नहीं लग रहा है, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है भी और आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में आपसे मांगा क्या जा रहा है, पहले ये पहचानूं। देखिए क्वेश्चन में आपसे ये मांगा जा रहा है कि आपको एफ टू का मान ज्ञात करना है। ओके, एफ टू और एफ एक्स आपके पास इंटीग्रेशन में है, तो एफ, एफ टी इंटीग्रेशन में है, तो अगर आप इन केस करके एफ एक्स या एफ टी बाहर ले जाते हो तो फाइनली जा करके कहीं हम एफ टू निकाल पाएंगे। तो आइए इसको क्या करते हैं, लेबनीज थ्योरम से इसको हम सॉल्व करते हैं। इसका हम डी बाई डी एक्स ले लेते हैं तो ये लेबनीज से खुलेगा। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या दिया है, 1 से लेकर के एक्स, 6 टाइम 1 से लेकर के x integration f t d t is equal to three x f x minus x cube minus five. Now differentiation both the side कर दूंगा तो 6 बाहर आ गया। नाउ क्या होता है रूल डिफरेंशिएशन का, एक्स, एफ एक्स पहले सबसे पहले हम फंक्शन में वैल्यू पुट करते हैं इनटू जो लिमिट होती है उसका डिफरेंशिएशन करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जिसमें हम उसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं मतलब। ओके, तो एक्चुअली यहाँ पे मुझे लिख देना चाहिए कि मैं यहाँ डी बाई डी एक्स कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे भी मुझे कितना आएगा, डी बाई डी एक्स ही आएगा यहाँ पे। ओके डन। तो अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो 6 times okay f x minus d by d x of x minus f of 1 and d by d x of lower limit 1 का कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। ये वाला टर्म पूरा का पूरा 0 आ जाएगा, that is equal to 3 constant है। और इसके अंदर दो फंक्शन है, एक है थ्री एक्स और एक है एक्स और एक है एफ एक्स। तो first function into second function का differentiation plus second function into first का डिफरेंशिएशन माइनस एक्स क्यूब का हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, फाइव का तो जीरो हो गया तो लिखने की जरूरत नहीं है।
Now six times of f x d x d by d x of x का हो गया one and f of one two आपके पास कितना दिया गया है? टू दिया गया है f of one and but यहाँ पे <clears throat> एफ ऑफ वन क्योंकि यहाँ पे लिमिट मैंने पुट करी f of one and d by d x of one equal to zero हो गया, तो ये पूरा का पूरा टर्म कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। क्या बच गया मेरे पास? एंड इस तरफ देखिए three x f dash x plus three f x minus three x square. थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करूँ तो six f x equal to हो जाएगा three x f x, three x f dash x and three f x minus three x square. ये थ्री एफ एक्स है, ये सिक्स एफ एक्स है, इसको इधर ले आइए। ओके, सो कितना हो गया, ये थ्री एफ एक्स बच गया equal to three x f dash x minus three x square. Three three common लेके कैंसिल कर दीजिए तो आपके पास बन जाएगा f x equal to x into f dash x minus x का स्क्वायर। अब ये देखिए, ये इसको हमको सॉल्व करना है। ओके, पहले आप इसको वाई पुट करेंगे एफ एक्स को तो आपको ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिखाई देगा। एफ एक्स की जगह जैसे ही आपने वाई पुट किया, ये एक अहम पड़ाव है इस क्वेश्चन का। एफ एक्स की जगह आपने वाई पुट किया, so it it will become x into d by d x minus x का square. Okay, so x d by d x f d by d x equal to y plus x square. X का डिवाइड कर देंगे तो x d by d x minus y upon x, तो एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स कितना बन गया, एक्स बन गया। ये आपके पास आ चुका है डिफरेंशियल इक्वेशन, शानदार एकदम। अब चलिए इसको हमको सॉल्व करना है इस डिफरेंशियल इक्वेशन को। तो आपके पास में जो डिफरेंशियल इक्वेशन बन रहा था वो d by d x minus y upon x equals to क्या बन रहा है, एक्स बन रहा है। Okay, d by d x minus y upon x equals to x है। सो यहाँ से पी की वैल्यू फाइंड करिए। पी की वैल्यू देखिए क्या होगी, वाई का coefficient minus one upon x and q equal to x है। So e to the power p d x निकाल लिया हमने, ये देखिए कितना आ गया one upon x. Now solution y into I f equal to q into f d x plus c से सोल्यूशन आ गया y equal to x square plus c x. अब देखिए क्वेश्चन में कहा गया है कि f of one equals to two, मतलब जिस समय x की वैल्यू आप वन डालोगे उस समय y की वैल्यू कितनी आएगी, टू आएगी। तो यहाँ पे टू इक्वल्स टू वन का square plus c into one, तो c की वैल्यू कितनी आ गई one. Now f x equal to कितना हो जाएगा, again x square plus x. तो हमसे क्वेश्चन ने पूछा एफ टू क्या होगा, that is equal to two square plus two, और टू स्क्वायर प्लस टू कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। So this is done. Answer इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सिक्स। तो देखिए कौन सा ऑप्शन आया है सिक्स, हमारे पास ऑप्शन ए होगा। तो ये क्वेश्चन अपने आप में एक बहुत माना जाना डिफिकल्ट क्वेश्चन आया है KVS 2018 के क्वेश्चन पेपर में। ओके डन। सो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Okay, moving to the next question. देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the number of the real roots of the equation two log two, मतलब यहाँ पे टू जो है इसके पावर में लॉग टू बेस और टू बेस पर बनी हुई है क्या power x square minus two x. ये मैंने लिख रखा है क्लियरली आपको दिखाने के लिए। टू बेस पर है, log two x square minus two x equals to x minus two है। तो आपको कहा गया है कि बताइए रूट्स के हल, वास्तविक मूलों की संख्या क्या होगी, मतलब आपको नंबर ऑफ रूट्स बताने हैं। ओके, सो आपको नंबर ऑफ रियल रूट्स बताने की मूलों की संख्या क्या होगी। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो चीज़ होती है कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। ओके, because concept ही होता है कि ए लॉग ए, ओके, ए की पावर में लॉग बेस ए हो जाएगा तो वन हो जाएगा, तो ये चीज़ वन हो गई। सो बचा क्या, x square minus two x equal to x minus two. So x square minus two x minus x plus two equal to zero, x square minus three x plus two equal to zero, x square minus two x minus x plus two equal to zero, x common x minus two and minus one common x minus two equal to zero, x minus two x minus one equal to zero. So x equal to two and x equal to one. तो दो केसेस यहाँ पे बन गए हैं, या तो एक्स की वैल्यू टू होगी या तो एक्स की वैल्यू वन होगी। ओके, अब देखिए एक्स की वैल्यू टू होगी या एक्स की वैल्यू वन होगी, दो केसेस तो आ गए हैं। तो ऑप्शन में भी देखिए दो लगा हुआ है और जिस बच्चे का ये पुराना पेपर उसने भी दो लगाया है, तो बिल्कुल गलत है। आप सबसे पहले चेक करो कि जो सोल्यूशंस आते हैं, बल्कि आदत बना लो, जैसे लॉगरिथम का क्वेश्चन हो गया, आपका इनवर्स का क्वेश्चन हो गया, तो इन क्वेश्चन में आप आदत बना लो कि आप कभी भी जैसे आपको सोल्यूशन आता है ना, तो आप पहले चेक करके देखा करो कि सोल्यूशन सही है, मतलब उसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पहले ये चीज़ आप इसकी आदत बना लीजिए कि सोल्यूशन जो है सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उससे आपको पता चलेगा कि वास्तव में आंसर क्या है। <coughs> हम्म, तो आइए देखते हैं कैसे देखेंगे यहाँ पे। सो, सबसे पहले हमारे पास वैल्यू क्या है, एक्स इक्वल टू टू, और यहाँ पे लॉग के अंदर जो आर्गूमेंट है लॉग की वो कितनी है, x square minus two x. तो मैं x square minus two x में सबसे पहले एक्स इक्वल टू रख करके देखता हूँ, टू रख के देखता हूँ। तो एक्स इक्वल टू टू पर देखिए कितना हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर और minus four, that is equal to zero. और आपको पता है कि लॉग ज़ीरो डिफाइन नहीं होता है, तो मतलब एक्स इक्वल टू टू जो है वो इसका एक रियल सोल्यूशन नहीं कहलाएगा। Okay, x equal to two पे ये not defined है। Then x equal to one देखते हैं, तो फिर से आर्गूमेंट क्या है, x square minus two x ही है जो इसके अंदर बैठा हुआ है। ये x square minus two x में एक्स की जगह वन रखिए तो one minus two into one, so कितना आ गया, माइनस वन। अगेन आपको पता है कि लॉग माइनस वन जो होता है डिफाइन नहीं होता है, लॉग किसी भी निगेटिव वैल्यू के लिए डिफाइन नहीं होता है। तो आंसर इसमें पूछेगा वास्तविक मूलों की संख्या और you can say number of real roots, answer कितना होगा, ए जीरो। इसके कोई रियल रूट्स नहीं है। ओके, नो रियल रूट्स, यहाँ पर इस सिचुएशन में नो रियल रूट्स हैं, तो मूलों की संख्या और number of roots equal to how much, zero. So this is done guys. चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 88 है, कह रहा है the sum of all the real values of x satisfying the equation. आपको कह रहा है कि सारी एक्स की रियल वैल्यूज़ का आ, सम निकालो, योग निकालो, जोड़ निकालो, जो कि इस दिए गए इक्वेशन को सेटिस्फाई करती हैं। और जो आपके सामने इक्वेशन दिया गया है वो क्या है, मैं एक बार लिख देता हूँ। देखिए इक्वेशन, इक्वेशन आपके पास है x square minus five x plus five की whole power x square plus four x minus sixty equal to one. देखिए तो ये टेक्निकल टाइप का क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। कह रहा है कि इसकी वैल्यू वन होनी चाहिए। तो देखिए वन किन किन चीज़ों में वन बन सकता है, किसी चीज़ का कोई पावर, जैसे आपके पास ए की पावर m है तो वो वन कब कब हो सकती है। तो देखिए पहला जवाब आप दोगे कि जब m का मान जीरो हो, ए कुछ भी हो, अगर m का मान जीरो हो तो वो क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। तो हमारे पास पहला केस आएगा एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स। देखिए अब गलती होगी ना, आप हमेशा क्वेश्चन को देखते रहिए कि क्या है क्वेश्चन, गलती हो जाती कई बार क्वेश्चंस, आप कितने भी टैलेंटेड सीनियर हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। हम्म, प्रिंट मिस्टेक तो होती है, अगर आप मिस्टेक ना हो तो आप ह्यूमन नहीं है। तो इसलिए प्लीज़ क्वेश्चन को देखते रहिए, वॉच करते रहिए, बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है क्वेश्चन लिखने में भी। ओके, मान के चलिए एक एवरेज निकाला जाए तो दो से लेके तीन सवाल हर किसी बंदे से क्वेश्चन लिखने में ही गलत हो जाते हैं। तो x square plus four x minus sixty equal to zero कर दूँ यदि मैं, तो देखिए क्या बनेगा यहाँ पे, फैक्टर दस और चार बनेंगे। ओके, दस और छः, तो एक्स स्क्वायर प्लस का टेन एक्स और माइनस का six x minus sixty equal to zero. So यहाँ से कॉमन लिया तो x plus ten, okay, and then minus six लिया तो x plus ten equal to zero. So एक मेरे पास फैक्टर आएगा x equal to minus ten and एक आया एक्स इक्वल टू कितना, प्लस सिक्स। तो मेरे पास दो फैक्टर तो ये आ चुके हैं। ओके, <coughs> दो जीरोस मेरे पास ये आ चुके हैं, माइनस टेन एंड सिक्स। यदि दोनों को यहाँ पे जोड़ लूँ मैं अल्फ़ा प्लस बीटा, तो कितना आ गया मेरे पास, माइनस दस और छः का हो गया चार। ओके, चलिए अच्छी बात है, <clears throat> ठीक है ना। तो दो रूट्स तो मेरे पास यहाँ पे ही आ चुके हैं। एक बात मैं कहूँगा कि देखिए अब यहाँ पर हमने इसको सॉल्व तो कर लिया है और वैसे ही देखा जाए ध्यान से, सो एक सेकेंड, तो देखिए ये, ये थोड़ा सा टेक्निकल यहाँ पे एरर आ गया था। तो इसको यदि मैंने सॉल्व किया था तो देखिए यहाँ पे कितना आया था, x plus ten, okay, and यहाँ पे माइनस सिक्स कॉमन ले लिया था तो x minus six equal to zero हो गया था, जिसको सॉल्व करने पर मेरे पास आया था x equal to minus six and x equal to plus six. तो यदि मैं इनको ऐड कर देता हूँ तो इनके रूट्स का सम मेरे पास कितना आएगा, वैसे भी माइनस फोर, और यहाँ पे आपको alpha plus beta equal to minus b upon a से भी आपको मिल जाएगा। तो एक सिचुएशन तो आपके पास में ये बन गई है। ओके, पहली तो आपने ये रूट्स निकाली। देखिए दूसरी सिचुएशन मैंने क्या बताया था आपको, कह रहा है ये वन हो। ओके, तो पहली सिचुएशन आपने देखी कि पहली सिचुएशन आपने देखी कि जो ऊपर की पावर है उसको ज़ीरो कर दो। ओके, जैसे ए की power m equal to one है तो आप क्या कर सकते हैं, m इक्वल टू ज़ीरो कर दीजिए। दूसरा सीन क्या है कि आप ए को यानी कि जो बेस है उसको वन कर दीजिए। तो चलिए मैं बेस को वन करता हूँ तो एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस फाइव दिया गया है इक्वल टू कितना, one. So x square minus five x, five minus one यहाँ बन जाएगा प्लस का फोर इक्वल टू ज़ीरो। और यदि मैं इसके हल निकालूंगा, देखिए हल निकाल लीजिए क्योंकि इन थोड़ा सा ही टाइम लगेगा, और b square minus four A c से पता भी चल जाएगा, क्योंकि यदि आप यहाँ पे छोड़ देते हो डायरेक्टली आप कहोगे कि alpha plus beta equal to five बन जाएगा, तो उससे जल्दबाजी करना थोड़ा सा अलग बात रहेगी। Okay, so <clears throat> real solutions the the real value of x बोल रहा है, तो एक काम करो आप डी निकाल लो, तो डी इक्वल टू बी का स्क्वायर माइनस फोर इसी, तो पच्चीस माइनस फोर इंटू फोर सोलह, that is greater than zero. तो अब कोई दिक्कत नहीं है, अब यहाँ से आप अल्फा प्लस बीटा इसका निकाल लो, दैट इज इक्वल टू कितना, minus of minus five, okay, minus of minus five that is equal to कितना हो जाएगा, प्लस फाइव। तो फर्स्ट केस में हमने देख लिया था कि फर्स्ट केस में हमारे पास जो रूट्स आ रहे थे एक्स इक्वल टू क्या आ रहे थे, माइनस टेन और प्लस सिक्स आ रहे थे। सेकेंड केस में मैंने आपको बताया कि सेकेंड केस में देखिए अगर आप चाहते हैं कि यदि ये वन हो जाएगा तो वन की पावर कुछ भी रहेगा, आंसर कितना आएगा, वन ही आएगा। तो मैंने क्या किया, x square minus five x plus five equals to one, so ये बन जाएगा x square minus five x और five minus one plus four equal to zero हो जाएगा, और इसका डी ग्रेटर देन जीरो है, सो इसका भी अल्फा प्लस बीटा माने कि दोनों रूट्स का जो सम आएगा वो कितना आएगा, minus of minus five minus b upon a that is equal to plus five. तो देखिए ये हमारे पास यहाँ पर इसके रूट्स का सम कितना आ रहा था, यहाँ पर इसके रूट्स का सम आ रहा था कितना, माइनस टेन प्लस फोर, मतलब यदि यहाँ पर निकालूँ मैं इसको, मैं मान लेता हूँ alpha one plus beta one, तो यहाँ पर इनके जीरोस का सम कितना आया है, ये आया है माइनस फोर, और यहाँ पर कितना आया है, इसको अल्फ़ा टू और बीटा टू मान लो, तो ये alpha two plus beta two equal to कितना आया है, <clears throat> five आया है। ओके, अब देखिए एक और परिस्थिति बन सकती है, एक और परिस्थिति ये बन सकती है कि <clears throat> अगर x square minus five x plus five की वैल्यू माइनस वन है, आपको पता है कि अगर माइनस वन की पावर इवन नंबर आ जाए, ओके, इवन कोई भी इवन आपके पास इंटीजर आ जाता है माइनस वन की पावर में इवन इंटीजर, तो इसका वैल्यू क्या होता है, वन देते हैं। तो मैं एक पोजीशन लेता हूं कि x square minus five x plus five की वैल्यू क्या है, माइनस वन ले लूँ, तो x square minus five x और प्लस फाइव को अगर मैं माइनस वन सपोज करता हूँ तो x square minus five x और प्लस सिक्स इक्वल टू कितना हो गया, जीरो। तो एक्स स्क्वायर, अब देखिए इसको हमको सॉल्व करना पड़ेगा, तो ऐसे दो नंबर चाहिए, मल्टीप्लाई करो तो प्लस सिक्स आए और सम करो तो माइनस फाइव, तो माइनस थ्री माइनस टू, तो माइनस थ्री एक्स माइनस का two x plus six equal to zero. So x common लेने पर यहाँ पर कितना बचा, x minus three and minus two common लेने पर x minus three equal to zero. So again x minus three and x minus two equal to zero, so x equal to three and x equal to two. दो केसेस मेरे पास आए हैं, एक एक्स के थ्री और एक एक्स के टू, जो कि मुझे माइनस वन दे रहे हैं। ओके, अब आप एक चीज़ देखिए, हम नीचे वाला तो हमारा टर्म माइनस वन आ गया, अब x इक्वल टू थ्री और x इक्वल टू टू की पोजीशन पर हमको कौन सा वैल्यू सपोर्ट करेगा ऊपर के लिए, तो मैं देखता हूँ एक्स स्क्वायर, मतलब आपको पता है ना कि नीचे की वैल्यू तो माइनस वन है, बट ऊपर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, इवन। तो मेरे पास वैल्यूज़ क्या है, x इक्वल टू थ्री और x इक्वल टू टू। मैं x इक्वल टू थ्री और x इक्वल टू टू पर मैं निकालता हूँ x square plus four x minus sixty की वैल्यू।
तो x square plus four x minus sixty की वैल्यू मैं निकालता हूँ किस पर, एक्स इक्वल टू थ्री पर। सबसे पहले मैं एक्स इक्वल टू थ्री पर चेक करता हूँ, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व और माइनस का कितना हो गया सिक्सटी, तो नौ, बारह और नौ कितनी हो गई इक्कीस, minus sixty that is equal to कितना होगा दस में से एक गए नौ। तो ये क्लियर दिख रहा है ऑड नंबर है, जो भी आएगा ऑड नंबर है। और ये पाँच बन जाएगा, पाँच में से दो गए तीन, that is equal to minus thirty nine. और आपको पता है कि माइनस वन की पावर अगर आप माइनस थर्टी नाइन लगाओगे तो this is not equal to one, मतलब कि हमारे पास जो रूट है एक्स इक्वल टू थ्री हमारा सपोर्ट नहीं कर रहा है। Okay, x equal to three हमारा सपोर्ट नहीं कर रहा है। Then x equal to two लेता हूँ मैं कि एक्स इक्वल टू टू पे देखिए x square plus four x minus sixty की वैल्यू कितनी आएगी, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू टू का square four and four x four two ज़ा eight, okay and minus sixty. तो ये हो गया मेरे पास कितना, देखिए आठ चार बारह और बारह माइनस साठ, तो दस में से दो गए आठ हो गया, ये छः में से कितना जाएगा, ये पाँच बन जाएगा, पाँच में से एक गया चार, that is equal to forty eight. Okay done. तो बिल्कुल सही बात है, अगर माइनस वन की पावर फोर्टी एट करोगे तो आपके पास कितना आएगा, प्लस वन ही आएगा, मतलब x equal to two support कर रहा है। तो चलिए अब हमें कह रहा है sum of all the real values, जितनी वैल्यूज सम करें, तो पहली दो वैल्यूज़ का सम मेरे पास कितना आया है माइनस चार। ओके, पहली दो वैल्यू का सम कितना आया मेरे पास माइनस चार, अगली दो वैल्यूज़, अगली रियल वैल्यूज़ का सम कितना आया है पाँच, एंड लास्ट जो वैल्यू निकली है मेरे पास एक्स की वो कितनी निकली है टू। तो पाँच और दो सात, सात में से चार गए तीन, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, three is the correct answer. मतलब सारी एक्स की वैल्यूज़ का जो सम आ रहा है वो कितना आ रहा है three. So this is done. Okay चलिए गाइस देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है twenty six C four plus thirty one C four plus thirty C four plus twenty nine C four plus twenty eight C four plus twenty seven C four plus twenty six C five और और ट्वेंटी सिक्स सी फोर एक दे रखा है। तो आप पहले इसको क्या करिए, अरेंज करिए। देखिए सबसे कम से बड़े की तरफ अरेंज करिए, ट्वेंटी सिक्स सी फोर है, फिर ट्वेंटी सिक्स सी फाइव है, ओके, फिर इसके बाद कितना आया है ट्वेंटी सेवन सी फोर दिया है, एंड फिर इसका ट्वेंटी एट सी फोर है, और फिर ट्वेंटी नाइन सी फोर है, एंड कितना है थर्टी सी फोर है, और फिर इसके बाद में कितना है थर्टी वन सी फोर है, और लास्ट में कितना है, बस हो गया, इतना ही है। ओके, तो देखिए अभी तो मैं इसको सॉल्व करना बताऊंगा, फिर मैं आपको थोड़ी जल्दी में इसको सॉल्व करना भी बता दूंगा। देखिए आपके पास एक फार्मूला होता है N C R plus N C R minus one equal to N plus one C R. मतलब लॉजिकली क्या है, इसको एक से बढ़ा दो और बड़ा वाला, तो देखो ये दोनों हैं और एक छोटा वाला एक बड़ा वाला, तो एक से बढ़ा दो मतलब ट्वेंटी सेवन सी और बड़ा वाला कौन है पाँच, तो इसके बाद देखिए ट्वेंटी सेवन सी फोर है, ओके, तो फिर से एक से बढ़ जाएगा, ओके, ऊपर वाला एक से बढ़ता है तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट सी और बड़ा वाला कितना है पाँच, और ट्वेंटी एट सी पाँच के साथ फिर से ट्वेंटी एट सी फोर को ऐड करिए तो ये दोनों बढ़ गए, कितना हो गया ट्वेंटी नाइन और सी बड़ा वाला क्या है पाँच, फिर इसके बाद ट्वेंटी नाइन सी फोर तो फिर से कितना हो गया थर्टी और सी बड़ा वाला फाइव हो गया। इसी तरीके से थर्टी सी फाइव के साथ इसको मैच करेंगे तो कितना आएगा thirty one C five, okay, and thirty one C four को इसके साथ ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास thirty two C five, okay. So correct answer इसका कितना आएगा, thirty two C five will be the correct answer. इसका करेक्ट आंसर होगा thirty two C five. Done. तो अभी आपने देखा कि किस तरीके से मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है, बट एग्जाम में आपको आएगा तो थोड़ा सा जल्दी स्पीड के लिए आप लॉजिक बनाएं। देखिए कैसे, ये छब्बीस सी चार है और ये छब्बीस सी पाँच है, तो आपको इन दोनों को देख करके तुरंत पता जाएगा कि ये सत्ताईस सी पाँच हो जाएगा। ओके, सत्ताईस सी पाँच मतलब आप जो है इसको मिटा करके यहाँ से, या मैं इसको इंग्लिश वाला रहने देता हूँ, हिंदी में कलाकारी करता हूँ। ओके, इसको मिटा करके आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, यहाँ पर मिटा करके आपने दोनों की जगह कितना लिख लिया, सत्ताईस सी पाँच। अब देखिए सत्ताईस और सत्ताईस ये वाला कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस और अट्ठाईस उनतीस, उनतीस और उनतीस तीस, तीस और तीस इकतीस, इकतीस और इकतीस कितना हो गया, इकतीस और इकतीस आपका कितना हो गया, देखिए यहाँ तक आ गया था इकतीस, इकतीस सी चार और सॉरी इकतीस सी पाँच और इकतीस सी पाँच के साथ इकतीस सी चार, तो आपका कितना आएगा twenty thirty two C five will be the answer. तो मतलब आप यदि इसकी लगातार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये इसमें बहुत स्पीड पकड़ लोगे और फिर यह क्वेश्चन आपको इतना ज़्यादा परेशान नहीं करेगा, बहुत जल्दी आ जाएगा इसका आंसर। काफ़ी सारे क्वेश्चन करने के बाद मेरे अंदर भी इसकी स्पीड आ गई है, आप भी करोगे तो आपको बहुत गजब स्पीड आ जाएगी। डन। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन बोला गया है the equation of the sphere whose sphere circumscribing a tetrahedron whose faces are x equal to zero, y equal to zero, z equal to zero. कह रहा है कि एक टेट्राहेड्रन बनाइए, टेट्राहेड्रन यानी चतुष्फलक जिसकी फेसेस क्या है x equal to zero, y equal to zero, z equal to zero. तो आपको पता है कि x equal to zero, y equal to zero, z equal to zero क्या होते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पे स्पेस लेके आपको बता देता हूँ कि x equal to zero, y equal to zero, z equal to zero क्या होते हैं। जब आपके पास कोई थ्री डी स्ट्रक्चर आप बनाते हैं, ओके, थ्री डायमेंशनल प्लेन आप बनाते हैं, तो देखिए यहाँ पर ये जो ये जो तल बनता है, कोऑर्डिनेट प्लेन बनता है, ये जो कोऑर्डिनेट प्लेन है ये कौन सा है, ये एक्स वाई, ये एक्स एक्सिस है और इसको आपने अगर वाई एक्सिस माना है तो ये एक्स वाई प्लेन कहलाता है। और एक्स वाई प्लेन में हर जगह जेड जीरो हुआ करता है, तो इसका जो आंसर होता है वो क्या होता है, जेड इक्वल टू जीरो हुआ करता है। तो यहाँ पर यही कहा गया कि एक चतुष्फलक है जिसके जो स, स, एक तरीके से जो फलक हैं, जो संगामी फलक हैं वो ये हैं। ओके, ये जो आपको दिख रहे हैं डायग्राम में, इस तरीके से डायग्राम बहुत कॉम्प्लेक्स बनेगा ये डायग्राम, ये <coughs> इसके संगामी फलक है। इससे एक बात समझ आइए कि ये जो सारे के सारे फलक हैं ये कहाँ मिल रहे हैं, जीरो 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 पे मिल रहे हैं। ओके, ये संगामी फलक जो है ज़ीरो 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 पे मिल रहे हैं। और क्या कह रहा है, और इसके साथ ही साथ कह रहा है, क्वेश्चन पे ही पढ़ना पड़ेगा देखिए, और कह रहा है what whose faces are इतने इतने इतने, एंड इसका जो एक फेस है वो है x upon A plus Y upon B plus Z upon C equal to one. ये क्या है, थ्री डी का प्लेन है, आप लोग सब लोग जानते होंगे x upon A plus Y upon B plus Z upon C equals to one, जो थ्री डी का प्लेन हुआ करता है। ये तीनों एक्सेस में इंटरसेप्ट रूप है, मतलब तीनों एक्सेस से बनाता हुआ प्लेन है। तो डायग्राम बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, शायद ही आपको समझ में आए कि कुछ इस तरीके का चौथा सामने वाला जो उसका फलक जा रहा है ये है, ओके, इस तरीके से। और इन सबको हो करके, मतलब ये पीछे वाला बिंदु है जो बोर्ड के पीछे है, और इन सबको हो करके चारों को लेकर के क्या बनाया गया है, एक स्फीयर बनाया गया है, एक गोला बनाया गया है। और कह रहा है मतलब पीछे से ये वाला पॉइंट शामिल है और सामने से ये तीनों शामिल है। मतलब लॉजिक की बात की जाए तो चार बिंदु आपको दिए गए हैं, एक दिया गया है जीरो जीरो जीरो, <coughs> एक दिया गया है ए जीरो जीरो, दूसरा दिया गया है जीरो बी जीरो, और तीसरा पॉइंट आपको दिया गया है जीरो जीरो सी। इन चारों बिंदु से होकर के आपको क्या जा रहा है, एक स्फीयर जा रहा है, एक गोला जा रहा है। उस गोले का शायद आपको, हाँ, उस गोले का समीकरण आपसे पूछा गया है। आइए देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास पॉसिबल पॉइंट तो आपने देख ही लिए जितने हैं। अब मान लेते हैं गोले का इक्वेशन क्या होती है, x square plus Y square plus two U X plus two V Y plus two W Z equal to, sorry, plus D equal to zero. ये गोले का स्टैंडर्ड फॉर्म हुआ करता है, x square plus Y square plus two U X plus two V Y plus two W Z equal to zero, okay, plus D equal to zero, sorry. अब देखिए पहली कंडीशन, क्योंकि जीरो जीरो से पास हो रहा है तो इसमें कांस्टेंट टर्म जीरो हो जाएगा, क्योंकि जब आप इसको पास करेंगे तो डी इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो मेन इक्वेशन आपके पास ये बन गई जो फाइनली आपका एक आंसर जा करके बनेगा, ओके। मतलब आपके पास ये इक्वेशन बन सकती है। तो अब चलिए अब देखते हैं अब क्या कंडीशन कह रही है। सबसे पहले कह रहा है कि ये जो अपना गोला है ये ए <coughs> जीरो जीरो से जा रहा है, तो एक्स की जगह पे ए पुट कर दीजिए, तो ए स्क्वायर, ये तो सबके सब जीरो हो गए वाई और जेड के टर्म, बाकी A square plus two U equal to zero, तो two U A equal to minus A square, तो you you equal to कितना आ गया माइनस ए। मतलब यहाँ पर हमको जो टू you रखना है वो कितना आ गया माइनस ए आ गया, कितना आ गया माइनस ए। इतना देखते ही मन में लड्डू फूटा, तुरंत आंसर दिखना शुरू होगा कि अगर यहाँ पे माइनस ए आएगा तो यहाँ पे माइनस बी आएगा और यहाँ पे कितना आएगा माइनस सी आएगा। तो ये देखिए आंसर इसका कितना बन जाएगा, फोर्थ वाला करेक्ट आंसर डी बन जाएगा। और बाकी इसकी प्रोसेस देखनी तो देखिए बाकी जो मैंने कर ही दिया कि ये जीरो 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 से पहला zero G A zero zero से, दूसरा जीरो बी जीरो से, तो two B equal to minus B आएगा, तीसरे में two W equal to minus C जाएगा और वैल्यू इसकी पुट कर देंगे तो इस तरीके से इसका ये हल हो जाएगा। सो करेक्ट ऑप्शन कितना इसका डी है। ओके डन। ओके चलिए देखिए अगला क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, सीधा सीधा क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन दे दिया है। ई की power x one plus sine x upon e की power x one plus cos x. तो देखिए किस तरीके से सॉल्व करेंगे, ई की पावर एक्स, ये चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं। ओके अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, तो ई की power x one plus sine x को देखिए सबसे पहले ई की पावर एक्स आप देखते हैं तो आपको ये वाली ट्रिक याद आनी चाहिए कि ये ट्रिक हुआ करती है। ओके तो इसको मैंने ब्रेक कर दिया तो one upon two sec square x by two, और इसको मैंने ब्रेक कर दिया क्योंकि sec square x by two differentiation होता है कितना टेन एक्स बाई टू का, तो मैंने इसको ब्रेक कर दिया साइन एक्स को two sine x by two cos x by two upon two cos square x by two, cos से कॉस कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया अपने पास टेन एक्स बाई टू। अब ध्यान से देखो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, ये ये हुआ करता है। तो यहाँ पे ये है एफ एक्स, ओके, ये किसका रूप है, ये एफ एक्स का रूप है और ये एफ डैश एक्स का रूप है। अब अपने पास एक फार्मूला हुआ करता है ई की power x f x f dash x plus f x होता है, तो आंसर क्या आता है ई की पावर एक्स एफ एक्स। तो यहाँ पे ई की पावर एक्स और एफ एक्स यानी कि टेन एक्स बाई टू और प्लस में कितना होगा सी। तो यही आपका आंसर है। और देखिए ये कहाँ पर मैच हो रहा है, ये ऑप्शन नंबर टू में मैच हो रहा है। So this is correct answer, so it is done. Okay देखिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 92। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है if the angle between the lines this this this, अपने पास x minus one x plus one upon one equal to y minus one upon two equal to z minus two upon two and the plane two x minus y plus under root lambda z plus four is such that sine theta equal to one by three. तो आपको पता होना चाहिए कि जो साइन थीटा हमको मिलता है <coughs> किसमें, लाइन और प्लेन के बीच में। तो साइन थीटा का फार्मूला कितना हुआ था, small a into capital A plus small b into capital B plus small c into capital C upon under root इनके रिस्पेक्टिव डायरेक्शन रेशियोज लाइन के एंड प्लेन के डायरेक्शन रेशियोज के स्क्वायर का सम होता है। ओके, तो ये फार्मूला I hope सबको आता होगा। चलिए आइए सीधे देखते हैं। तो sine theta is equal to one by three दिया है, तो सबसे पहले मैं साइन थीटा निकालता हूँ। तो देखिए डायरेक्शन रेशियोज इसके कितने, वन टू टू और इसके टू माइनस वन और रूट लैम्डा, तो one two two and two minus one root lambda upon under root a square plus b square plus c square. तो देखिए वन वन इसका टू का फोर हो गया, इसका टू का फोर हो गया और अंडर रूट टू का फोर हो जाएगा, माइनस वन का वन हो जाएगा और रूट लैम्डा का हो जाएगा रूट लैम्डा का होल स्क्वायर। ओके चलिए अब यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू क्या रख देता हूँ मैं, वन बाई थ्री, क्योंकि साइन थीटा की value one by three given है। सो ऊपर कितना आ जाएगा टू माइनस टू, ये वाला टर्म इससे कैंसिल हो कैंसिल हो गया, ऊपर केवल कितना बच गया टू रूट लैम्डा अपॉन में नीचे four plus four plus one plus four four one कितना हो गया नाइन का रूट थ्री आ गया और अपॉन में चार और एक पाँच और रूट लैम्डा का स्क्वायर लैम्डा, तो कितना बन गया अंडर रूट पाँच प्लस लैम्डा। तो under root five plus lambda is equal to two root lambda हो गया है। Okay two root lambda, so square दोनों तरफ कर दीजिए तो five plus lambda equal to four lambda, so three lambda equal to five. तो करेक्ट आंसर कितना हुआ, लैम्डा की value five by three correct answer होगा इसका। ओके सो बहुत ईजी क्वेश्चन था, बट काफ़ी लोगों ने हड़बड़ाहट में इस क्वेश्चन को गलत कर दिया। ओके <coughs> बहुत सारी गलती हुई है, जैसे किसी किसी ने यहाँ पे लिखते समय सीधे लैम्डा स्क्वायर रख दिया और जबकि रूट लैम्डा था तो फिर लैम्डा स्क्वायर हो गया तो क्वेश्चन बहुत बुरे तरीके से फंस जाएगा। तो ऐसी गलतियाँ बहुत एग्जाम प्रेशर में हो जाती हैं, प्लीज़ इन गलतियों से बचिए और बहुत आराम से क्वेश्चन को देखिए, करते जाइए। ओके चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते ही यहाँ पर सबसे पहले किसी क्वेश्चन को देखते ही मैंने बताया था कि सबसे पहले शॉर्ट ट्रिक की कोशिश करिए। तो यहाँ पे कह रहा है कि f x equal to sine x plus cos two x है, जहाँ पे एक्स ग्रेटर देन जीरो है और मिनिमा एक्स की किस वैल्यू पर निकलेगी। चार ऑप्शंस दिए गए हैं कि इनमें X की किन वैल्यू पर आपको जो है मिनिमा निकलेगा। ओके, तो देखिए मैंने एक काम किया कि आ, मैंने क्या किया कि जो मिनिमम वैल्यू निकलेगी, ओके, दो तरीके इसको करने के, आपको एफ डैश एक्स भी निकाला जा सकता है यहाँ पे, बट पहले मैंने क्या है शॉर्ट ट्रिक लगाने की कोशिश करी। मैंने कहा जो मिनिमम वैल्यू निकलेगी वो छोटी होगी, तो मैंने सारे में ऑप्शंस एन के टर्म में है तो मैंने सब में एन इक्वल टू वन डाल करके सबसे पहले इनको सिंप्लीफाई कर लिया। तो एन इक्वल टू वन डालने से ये क्या बन गया pi by two, n equal to one डालने से देखो वन प्लस वन टू से टू कैंसिल हो गया, ये थ्री पाई बन गया। एन इक्वल टू वन पर ये थ्री पाई बाई टू बन गया और एन इक्वल टू वन पर ये पाई बन गया। अब मैंने चारों फंक्शन पर पाई बाई टू पर वैल्यू निकाली किसकी, इसकी, चारों अलग अलग वैल्यूज़ पर। तो पहला ऑप्शन क्या है पाई बाई टू, तो मैंने sine pi by two plus cos two into pi by two यानी कॉस पाई, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई वन प्लस माइनस वन यानी कि ज़ीरो। <coughs> ओके, अब देखिए अगले वैल्यू मैंने निकाली किस पे थ्री पाई पे, तो sine three pi plus cos two into three pi that equal six pi, तो zero plus one equal to one आ गया। ओके, और then इसके बाद में देखिए अगली वैल्यू मैंने निकाली थ्री पाई बाई टू पे, तो sine three pi by two plus cos three pi हो जाएगा, तो one minus one equal to zero. And last निकाली मैंने एन पाई यानी कि पाई पर sine pi plus cos two pi, sine pi zero होता है, कॉस टू पाई कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई ऑल टोटल हमारे पास वन आ गई है। तो आप देखिए हमको मिनिमम के बारे में पूछी गई है, तो ना तो ऑप्शन ये हो सकता है क्योंकि वन है तो ये भी नहीं होगा, इस पर भी ज़्यादा वैल्यू निकल रही है, मतलब यदि तुक्का मारने की बात हो तो मेरे पास ऑप्शन नंबर ए है और ऑप्शन नंबर सी है, दो ऑप्शन मेरे पास है, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी। तो इन दोनों में से मैं किसी ऑप्शन को सिलेक्ट करके मेरी प्रोबेबिलिटी आंसर की ज़्यादा बढ़ जाएंगी, बट फिलहाल आंसर यहाँ पे मैच हो रहे हैं तो हम इस मेथड से नहीं जाएंगे। ओके, तो ये तो एक तरीका था, आपने पता कर लिया। चलिए अब देखिए इसको एक्चुअल इसका मेथड क्या होगा। तो इसको एक्चुअल मेथड के लिए आप एफ एक्स ले लीजिए। एफ एक्स आपके पास कितना है, एफ एक्स आपके पास है sine x plus cos two x. चलिए डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, कॉस एक्स होता है। ओके, और कॉस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, देखिए कॉस टू एक्स का होता है, कॉस का होता है minus sine two x, cos two x का कितना होता है minus sine two x. Okay, cos x minus एक मिनट, कॉस टू एक्स का कितना होता है, सबसे पहले कॉस टू एक्स का करेंगे तो minus sine two x and then इसके बाद टू एक्स का कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। चलिए ओके, एफ डैश एक्स इसको सिंप्लीफाई करिए तो कॉस एक्स माइनस टू को बाहर कर दीजिए, और आप जानते हैं कि साइन टू एक्स को मैं लिख सकता हूँ टू साइन एक्स इंटू कितना कॉस एक्स। सिंप्लीफाई जितना कर सकते हो करो, क्योंकि हमको फैक्टराइजेशन करना पड़ता है आगे। So f x equal to यहाँ पे कितना आ जाएगा, देखिए कॉस एक्स यदि मैं कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे बचेगा one minus four sine of x. Okay, और ये आपके पास आ चुका है क्या, एफ डैश एक्स। <coughs> ओके, ये आपके पास क्या आ चुका है, एफ डैश एक्स। मैं इसको नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूँ तो वहाँ पे फिर इसको हम सॉल्व करेंगे।
यस, तो ये मेरे पास एफ डैश एक्स आ चुका है। अब आपको पता है कि मैक्सिमा या मिनिमा के लिए एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या करनी पड़ती है, जीरो करनी पड़ती है। तो यहाँ पे दो केस बनेंगे, एक cos x equal to zero और one minus four sine x equal to कितना, zero. So cos x equal to zero में बनेगा x equal to two n plus one pi by two, okay. और दूसरा यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा minus four sine x equal to minus का वन, माइनस से माइनस कैंसिल, तो साइन एक्स इक्वल टू कितना हो गया, one upon four, okay. Sine x की वैल्यू कितनी आ चुकी है मेरे पास, वन अपॉन फोर। <coughs> अब देखिए sine x equal to one upon four का ऑप्शन में तो कोई सोल्यूशन मैच नहीं हो रहा है, बट एक ऑप्शन मेरे पास x equal to two n plus one into pi by two match हो रहा है, और इस पर हमको क्या दिखाना है कि मिनिमा है। तो मिनिमा के लिए एफ डबल डैश एक्स क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो आइए एफ डबल डैश एक्स मैं पॉजिटिव निकाल लेता हूँ, एफ डबल डैश एक्स निकालेंगे तो आपके पास एफ डैश एक्स कितना आया था, देखिए आपके पास एफ डैश एक्स आया था cos x minus two sine two x, okay, ये आया था f dash x equal to आया था cos x minus two sine two x. तो मैं एक बार फिर से एफ डैश एक्स को लिखता हूँ, एफ डैश एक्स मेरे पास आया था cos x minus two sine two x, okay done. और अगर मैं एफ डबल डैश एक्स की बात करूँ तो कॉस एक्स का कितना हो जाएगा, माइनस साइन एक्स, ओके, और माइनस का टू, और साइन टू एक्स का कितना हो जाएगा कॉस टू एक्स, तो यहाँ पे टू एक और आ जाएगा और यहाँ पे आ गया कॉस टू एक्स। तो देखिए ये कितना हो गया आपके पास में, minus sine x minus four cos two x. अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है कि x is greater than zero, okay, मतलब जो भी आप एक्स रखोगे वो क्या रखोगे, आप पॉजिटिव रखोगे। एक्स जो भी आपको रखना है, आपको एक्स यहाँ पे क्या रखना है, पॉजिटिव रखना है, आपको एक्स कोई नेगेटिव नहीं रखना है, ओके, अच्छी बात है। <coughs> तो एक्स अपन पॉजिटिव रखने वाले हैं, एक्स के किसी भी नेगेटिव वैल्यू के लिए अपन को काम नहीं करना है, वो तो एक अलग बात है। अब चलिए यहाँ पर हमारे पास एक्स की वैल्यू में कहा गया है कि two n plus one pi by two में इसकी वैल्यू क्या होगी, ओके। देखते हैं अगर इसकी वैल्यू हमारी ग्रेटर देन जीरो आ गई, ओके, तो हमको क्या मिलेगी, मिनिमा मिलेगा। क्या मिल जाएगा अपन को, मिनिमा मिल जाएगा, ठीक है ना। यदि इसकी वैल्यू हमारे पास <coughs> मिनिमा चाहिए है, ओके, तो एफ डबल डैश एक्स जो होना चाहिए है, अगर आपको मैक्सिमा चाहना पड़ता है तो क्या है, डबल डेरिवेटिव आपको यदि मैक्सिमा चाहना पड़ेगा तो डबल डेरिवेटिव आपका लेस देन जीरो आना चाहिए, और मिनिमा यदि चाहना पड़ेगा तो आपका माइनस में आना चाहिए, ओके।
ओके, तो चलिए डबल डेरिवेटिव टेस्ट में चेक करता हूँ। अब मुझे कोई ना कोई पॉइंट तो चाहिए है, तो मैं n इक्वल टू जीरो पर मेरे पास जो पॉइंट आ रहा है n इक्वल टू जीरो पर कितना आ रहा है, पाई बाई टू। मैं पाई बाई टू पर चेक करता हूँ तो f double dash pi by two देखिए ये कितना हो जाएगा, minus sine pi by two, okay, और minus four cos two into pi by two. देखिए क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा minus sine pi by two यानी कि माइनस वन और माइनस फोर कॉस पाई कितना होता है minus one, that is equal to minus one plus four that is equal to three greater than zero. इसका मतलब थ्री ग्रेटर देन जीरो आ रहा है पॉजिटिव, यानी कि x इक्वल टू जो पाई बाई टू है वो क्या है, वो है point of minima. F equal to pi by two क्या है, पॉइंट ऑफ मिनिमा। और इसका सीधा संबंध किससे है, इस वाले से है, क्योंकि मैंने पाई बाई टू इसी से उठाया है, तो इसका मतलब <coughs> ये क्या होगा, ये होगा पॉइंट ऑफ मिनिमा। तो हमारा करेक्ट आंसर इस प्रॉब्लम के लिए पूछा गया है तो कौन सा होगा, answer number three, two n plus one pi by two जो है पॉइंट ऑफ मिनिमा होगा। Okay, so this is done. Okay, तो दोस्तों आज थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए आज की क्लास को यहीं पर हम लोग टर्मिनेट करते हैं। तो बाकी इसके आगे के क्वेश्चंस को कल मैं आपके लिए सॉल्व करवाऊंगा। ओके, सो बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।